हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम class 7 की विषय विज्ञान की कार्यपत्रक 15 करेंगे बच्चों। डेट है बच्चों आपकी इस कार्यपत्र की 7 सितंबर 2021। कार्यपत्र को स्टार्ट करने से पहले आप सब बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल Rishabh Computer Classes को जरूर सब्सक्राइब कर दे बच्चों। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो के लास्ट में वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो ये आपकी साइंस की वर्कशीट है विज्ञान की। तो देखते हैं इसमें आज हम क्या पढ़ेंगे, पादपों में पोषण। और आज का हमारा टॉपिक है कोशिका। तो कोशिका के बारे में आज हम पढ़ेंगे। आइए कुछ और जानते हैं। जैसा कि इमारतें ईंटों से बनती हैं, सजीवों का शरीर सूक्ष्म इकाइयों से बनता है जिन्हें कोशिका कहते हैं। तो जैसे आपको सब पता है कि इमारतें क्या है बच्चों, ईंटों से बनती हैं। वैसे ही क्या जो सजीव जो जिनमें जान होती है उन जीवों की जो शरीर है वो सूक्ष्म इकाइयों से बना होता है। उन सूक्ष्म इकाइयों को हम क्या कहते हैं बच्चों, कोशिका कहते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में दिखाई गई है, यहाँ पे क्या इमारत है, इमारत क्या बच्चों बहुत सारी ईंटों से मिलकर बनी है। तो छोटी छोटी ईंटें मिलकर क्या बना देती है, इमारत बना देती हैं। वैसे ही क्या है, छोटी छोटी क्या हमारी इसमें कोशिका है जैसे, ठीक है, ये छोटे छोटे जो पार्ट्स है ये सभी क्या है, कोशिका है। कोशिका मिलकर क्या बनाती है, मानव शरीर को बनाती है। क्या दिखाया गया है, प्याज की झिल्ली दिखाई गई, मतलब प्याज का की आपको कोशिका दिखाई गई है। ठीक है, तो कोशिकाओं को सूक्ष्मदर्शी से देखा जा सकता है। ठीक है, इनको हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते, इनको देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है। तो ठीक है, तो ये है बच्चा, देखो ये सूक्ष्मदर्शी से देख रहा है। सूक्ष्मदर्शी में हम क्या करते हैं, यहाँ पे जिसको हमें देखना होता है यहाँ पे हम उसको रखते हैं और उसके बाद हम उसको यहाँ से अपनी आंखों से देख लेते हैं। ठीक है, तो कुछ जीव केवल एक कोशिका के बने होते हैं, कुछ जीव ऐसे होते हैं जिसके अंदर सिर्फ एक ही कोशिका होती है। जैसे कि एग्जाम्पल इसमें अमीबा, इसमें सिर्फ एक ही कोशिका होती है। अब देखते हैं कोशिका, ये क्या है, कोशिका दिखाई गई, इसके हम भाग देखते हैं क्या क्या होते हैं। कोशिका के तीन भाग हैं, कोशिका झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। ठीक है, तीन पार्ट थे, इनको आप अच्छे से याद कर लें। देखते हैं हम इनकी डेफिनेशन क्या क्या है। तो फर्स्ट है बच्चों कोशिका झिल्ली। तो फर्स्ट है बच्चों कोशिका झिल्ली। कोशिका एक पतली बाह्य संरचना द्वारा घिरी होती है जिसे कोशिका झिल्ली कहते हैं। ठीक है, तो जैसे आपकी कोशिका है, इसके बाहरी तरफ एक संरचना बनी हुई है तो इसको हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली। क्या करते हैं, भारी पदार्थों से कोशिका को सेव करता है, ये क्या है, कोशिका झिल्ली। नेक्स्ट है इसमें, इसके बाद हम पढ़े केंद्रक। इसमें केंद्र में स्थित एक सुस्पष्ट संरचना भी होती है जो केंद्रक कहलाती है। तो ये जो गोल गोल है बच्चों, ये क्या हमारा केंद्रक होती है, बिल्कुल बीच में होता है, तो इसको बोलते हैं हम केंद्रक। नेक्स्ट है आपके पास कोशिका द्रव्य। तो कोशिका केंद्रक चारों ओर से एक जेली के समान पदार्थ से घिरा होता है जिसे कोशिका द्रव्य कहते हैं। तो जैसे यहाँ पे के पास क्या केंद्रक है, इसके चारों तरफ ये जो लिक्विड सा दिखाई दे रही है क्या बच्चों हमारे पास कोशिका द्रव्य है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं इस वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर। उत्तर दीजिए, कोशिका को परिभाषित कीजिए। तो कोशिका की आपको डेफिनेशन बतानी है। तो इसको उत्तर आप देखेंगे, सजीव का शरीर सूक्ष्म इकाइयों से बनता है जिन्हें कोशिका कहते हैं। ठीक है, तो आपको कोशिका का फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, तो इसको आप कोशिका लिख देंगे। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं बच्चों हम इस वर्कशीट का। सेकंड क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कोशिका का चित्र बनाइए और उनके मुख्य तीन भाग दर्शाइए। तो आपको कोशिका बनाने उसके तीन भाग दिखाने, जैसे कि यहाँ पे भी आपको कोशिका दिखाई गई है, ये कोशिका है, ये कोशिका केंद्रक है, ये कोशिका द्रव्य है और ये आपका कोशिका झिल्ली है और ये आपका कोशिका केंद्रक है। इसको आप अच्छे से यहाँ पे भी ये वाला डायग्राम बनाएंगे इसके लिए, वर्कशीट के लिए ये वाला डायग्राम, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 में आप ये वाला डायग्राम बनाएंगे क्वेश्चन नंबर 2 में, और आप चाहें तो इसमें जो तीनों पार्ट्स उनकी एक्सप्लेनेशन भी लिख सकते हो और इसको आप याद करना ना भूलें कि तीनों की क्या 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 होती है, ठीक है। तो तीनों का आप डायग्राम, इसका डायग्राम बनाए और तीनों पार्ट्स ये भी लिख सकते हैं। और नहीं लिखना चाहे तो आप ना भी लिखें, लेकिन डायग्राम बनाना जरूरी है, तो डायग्राम आप जरूर बनाएं। तो वर्कशीट बच्चों आपकी कंप्लीट होती है। वर्कशीट का सोल्यूशन अगर आपको अच्छा लगा है, पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बता सकते हैं। और प्लीज़ बच्चों मेरे चैनल Rishabh Computer Classes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए आप सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस करें। और आपकी जो हिंदी की वर्कशीट है आज की, वो भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डाल चुकी हूँ, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो पर क्लिक करके अपनी हिंदी की वर्कशीट भी कंप्लीट कर ले बच्चों। Thank you बच्चों, have a nice day.